हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे चैप्टर शब्द संरचना, यानी कि वर्ड फॉर्मेशन। उससे पहले हम कुछ एक्टिविटी करेंगे। यहाँ पर बच्चों, जैसे कि अधर्म में अ उपसर्ग लगा है और अवगुण में अव उपसर्ग लगा है, तो इसी तरह आपको अ और अव उपसर्ग वाले तीन तीन और शब्द लिखने हैं। तो बच्चों, उपसर्ग, प्रत्यय और समास के कुछ शब्दांश को जोड़ करके एक शब्द से बहुत सारे शब्दों के निर्माण को शब्द रचना कहते हैं। और वाक्य में अगर हम शब्द का सही प्रयोग करें तो उसके लिए उसमें कुछ नया जोड़कर या उसमें कुछ बदलाव करके उसका कुछ दूसरा रूप बना देते हैं, इसे ही शब्द रूप या पद कहते हैं। तो वाक्य में शब्द रूप या पद का ही इस्तेमाल किया जाता है। शब्द रूप देने पर एक से ज़्यादा शब्द बन जाते हैं, जैसे शब्द रचना तीन तरह से की जाती है। एक तो शब्द से पहले कुछ शब्दांश जोड़ करके, कोई दूसरा शब्दांश जोड़ करके, और एक शब्द के अंत में कोई शब्दांश या विभक्ति जोड़ करके, और तीसरा दो स्वतंत्र शब्दों को जोड़कर। तो अब हम सबसे पहले उपसर्ग के बारे में पढ़ते हैं, जिसे हम इंग्लिश में प्रीफिक्स भी बोलते हैं। तो बच्चों, वो शब्दांश, यानी शब्दांश मतलब शब्द का अंश, शब्द का हिस्सा, जो किसी शब्द के पहले जुड़ करके उसके अर्थ को बदल देता है, उसे उपसर्ग कहते हैं। जैसे कि उप प्लस हार, उपहार, तो इसमें उप हमने उपसर्ग जोड़ा। इसी तरह हिंदी में चार तरह के उपसर्गों का प्रयोग होता है। सबसे पहले होते हैं तत्सम उपसर्ग, जैसे कि अप, अभी, अभी से जैसे अभिवादन, अप से अपमान, आ से आजीवन, मतलब इनके कुछ अर्थ होते हैं। जैसे अप मतलब कुछ बुरा, जैसे मान है, मूल शब्द है मान, उसमें हमने अपमान कर दिया तो मतलब बुरा हो गया कुछ। अभी मतलब, अभी मतलब सामने या विशेष, जैसे वादन है तो अभिवादन। जीवन, आ का मतलब है सहित, आजीवन मतलब पूरे जीवन। इसी तरह उप का मतलब है छोटा, जैसे उपस्थित। उत का मतलब श्रेष्ठ, ऊँचा, जैसे उद्धार। कर मतलब आ, कर का दु अगर उपसर्ग लगाते हैं तो दुष्कर यानी बुरा। इसी तरह कुछ तद्भव उपसर्ग होते हैं जिसमें अ, अन, अध, दु, बिन ये उपसर्ग प्रयोग किए जाते हैं। इसके बाद अगले होते हैं आगत उपसर्ग, जिसमें कि हर, ला, गैर, हम, बा, बे, बद इस तरह के उपसर्ग प्रयोग होते हैं, जैसे हरदम, लापरवाह, गैर हाजिर, हम सफर, बाकायदा, बेईमान, बदनाम, ये आगत उपसर्ग वाले शब्द हैं। अब बच्चों, उपसर्ग की ही तरह प्रयुक्त होने वाले संस्कृत के अव्यय होते हैं, जैसे अ, आ का मतलब अभाव होता है, जैसे दृश्य है मूल शब्द, तो इससे हमने क्या शब्द बनाया, अदृश्य। इसी तरह कार का सत्कार, विचार से कुविचार, अधिकार से अनाधिकार, बल से सबल, पतन से अधपतन और काल से चिरकाल।
इसी तरह बच्चों, अब हम पढ़ते हैं प्रत्यय के बारे में। तो शब्द का वो अंश जो किसी शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में बदलाव लाते हैं, उन्हें प्रत्यय कहते हैं। जैसे खेल प्लस औना, ये खेल मूल शब्द है और इसके बाद में जुड़ा है तो ये प्रत्यय हो गया। तो शब्द बन गया खिलौना। इसी तरह आनंद प्लस इत, आनंदित, फूल प्लस वाला, फूल वाला। प्रत्यय बच्चों दो तरह के होते हैं। पहले होता है कृत प्रत्यय। तो धातु के अंत में जो प्रत्यय लगाए जाते हैं, उनको कृत प्रत्यय बोलते हैं। जैसे पहन प्लस आवा, पहनावा। इसी तरह पठनीय, पढ़ाई, मिलान दिखा प्लस what, दिखावट, चल से बनेगा चलाऊ, बढ़ से बढ़ता, जल से जल। दूसरे होते हैं तद्धित प्रत्यय। तद्धित मतलब ऐसे प्रत्यय जो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के आखिरी में जुड़ करके उन शब्दों के अर्थ में विशेषता ला देते हैं और उन्हें नया रूप देते हैं, तो उन्हें तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जैसे अपनापन, आलू वाला, आम आदमी, दुकानदार, पांचवा, मोटापा, अक्लमंद, गरीबी। अब उपसर्ग और प्रत्यय को एक साथ किस तरह प्रयोग करते हैं? बच्चों, जैसे हिंदी में शब्द रचना के लिए कई बार उपसर्ग और प्रत्यय दोनों का भी एक शब्द में प्रयोग किया जाता है। जैसे कि स्थित है तो उपसर्ग इसमें उप है और प्रत्यय ति, तो हम क्या बनाएँगे? उपस्थिति। इस तरह से। इसी तरह हम निश्चित निश्चिंतता में नि उपसर्ग और ता प्रत्यय। इसी तरह अत्याधुनिक में अति उपसर्ग हो गया और इक प्रत्यय। इसी तरह सम्मानित है, जिसमें उपसर्ग और प्रत्यय दोनों का प्रयोग है। अब हम पढ़ते हैं बच्चों समास के बारे में। तो जैसे बच्चों सेनापति शब्द है, वो दो शब्दों के मिलने से बना है, सेना और पति। तो इन्हें हम समस्त पद कहते हैं। समस्त पद में दो पद होते हैं, एक पूर्व पद और एक उत्तर पद। पूर्व पद मतलब जो पहला पद है और उत्तर पद मतलब जो दूसरा पद है। जैसे राजकुमार है तो राज इसमें पूर्व पहला पद हो गया और कुमार बाद वाला उत्तर पद जिसे हम बोलेंगे। तो दो या दो से ज़्यादा पदों से मिला करके जो नए शब्द बनते हैं उनकी प्रक्रिया को समास कहते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे समास विग्रह। समस्त पद को अलग अलग करके लिखना वो समास विग्रह कहलाता है। समास के भेद। बच्चों, समास मुख्यतः छह तरह के होते हैं। अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास और बहुव्रीहि समास। तो सबसे पहले अव्ययी भाव समास पढ़ते हैं, जिसमें पहला पद प्रधान होता है। पहला पद अव्यय होता है और वो अव्ययी भाव का जो समस्त पद है वो अव्यय की तरह काम करता है। जैसे यथा समय है, यथा समय मतलब समय के अनुसार, प्रतिदिन तो हर दिन, आजन्म मतलब जन्म से लेकर और प्रत्येक मतलब हर एक।
तत्पुरुष समास होता है जिसमें उत्तर पद प्रधान होता है और पहला पद गौण होता है। जैसे कि आप बीती तो आप पर बीती तो इसमें उत्तर पद प्रधान है। पथ भ्रष्ट, पथ से भ्रष्ट हो गया जो। सत्याग्रह है, जो सत्य के लिए आग्रह है। शरणागत यानी शरण में आगत। अगला है कर्मधारय समास। जिस समासिक पद में उत्तर पद प्रधान हो, उसे कर्मधारय समास, जैसे नील गगन, यानी नीला है जो आकाश, स्त्री रत्न मतलब स्त्री रूपी रत्न, पीताम्बर यानी पीले हैं जो वस्त्र, कमल नयन, कमल जैसे नयन। अब अगला है द्विगु समास, जिसमें प्रथम पद संख्यावाची विशेषण हो और आखिरी पद संज्ञा हो, जैसे त्रिकोण। त्रिकोण में त्रि जो है वो संख्या है और कोण जो है वो संज्ञा। तो इस तरह तीन कोणों की रचना, तिरंगा में भी पहला पद संख्या है, सप्तऋषि, त्रिवेदी, ये द्विगु समास हो गया। द्वंद्व समास होता है जिसमें दोनों पद प्रधान हो, जैसे राम कृष्ण, तो राम और कृष्ण, चाल चलन, चाल और चलन, रुपया पैसा मतलब रुपया और पैसा, तो इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं। बहुव्रीहि समास, बहुव्रीहि समास में क्या होता है बच्चों, पहला पद और दूसरा पद मिलकर के किसी तीसरे की तरफ़ इशारा करते हैं। बहुव्रीहि पद में कोई पद प्रधान नहीं होता, जैसे त्रिनयन यानी तीन नयनों वाला, कौन है तीन नयनों वाला? शिव। इसी तरह लंबोदर, लंबा है उदर जिसका, कौन है वो? गणेश। मुरलीधर यानी मुरली को धारण करने वाले कौन है? कृष्ण। दशानन यानी दस है आनंद जिसके, वो कौन है? रावण। तो दो, दो शब्द मिलकर के किसी तीसरे की तरफ़ इशारा कर रहे हैं। अब हम कर्मधारय और बहुव्रीहि समास में अंतर समझते हैं बच्चों। कर्मधारय में दूसरा पद प्रधान होता है, जबकि बहुव्रीहि में कोई भी पद प्रधान नहीं होता। कर्मधारय के पदों में विशेषण विशेष्य या उपमान उपमेय का संबंध होता है, जबकि बहुव्रीहि में दोनों पद मिलाकर के किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं। तो इस तरह से ये समास के बारे में हमने पढ़ा। Thank you.